है। सब समझता है कि कोई बाहर से आए, कोई नेता आए बिहार को सुधार दे। हम अभी 80 दिन से पैदल चल रहे हैं, जे भेटा तो कहता भैया रउआ आगे आगे चली, सब आदमी हमने के रउआ संगे चलल जाई तब सुधर जाए बिहार। हम आपको बताने आए हैं कि एक prashant kishor आ जाए कि 10 prashant kishor, बिहार सुधरने वाला नहीं है। जब तक आप नहीं सुधरिएगा तो prashant kishor कैसे सुधार देंगे? आपका लड़का आधे पेट खा कर सो रहा है, आपके लड़के के शरीर पर कपड़ा नहीं है, आपका लड़का स्कूल में जा रहा है, वहां खिचड़ी खा कर आ रहा है, पढ़ाई नहीं कर रहा है, और आपको उसका चिंता ही नहीं है, तो नेता और prashant kishor उसका चिंता करेंगे? कोई करी चिंता भाई? जब आपको अपने लड़के का चिंता नहीं है तो हम आपको चिंता करेंगे आपके लड़के का। आपको हुआ है चीनी रोग, डायबिटीज, शरीर गल रहा है, और नेता आकर आपको लड्डू खिला रहा है, और वह खूब पानी पी पी के लड्डू खाता नहीं और शरीर और कमजोर बन जाता। तो हम आपको कोई लड्डू नहीं खिलाने आए हैं, कोई मीठा बात बोलने नहीं आए हैं। आपको बताने आए हैं कि करेला का रस पीजिए और नहीं तो डायबिटीज से, चीनी रोग से आपका शरीर खत्म हो जाएगा। कोई नहीं बचा सकता है बिहार को। पूरा बिहार में देख लिए, गाड़ी चलता, मोटरसाइकिल चल रहा बा रोड पर, मोटरसाइकिल कहाँ बन रहा है? मोटरसाइकिल बनता है हरियाणा में, महाराष्ट्र में। गाड़ी पर हम लोग चलते हैं, बस पर बैठते हैं, बस, ट्रैक्टर, ट्रक, गाड़ी सब कहाँ बन रहा है? तमिलनाडु में, गुजरात में। घर में रहुआ टीवी देखता नहीं, रेडियो सुनता नहीं, मोबाइल लेके घूमता घरे घर आदमी, ये सब कहाँ बनता? ये बन रहा है उत्तर प्रदेश, नोएडा में, महाराष्ट्र में। आप घर में सीमेंट देखिए, इधर लगा हुआ जेपी सीमेंट, सीमेंट बेच रहे हैं, छड़ बेच रहे हैं, लगा रहे हैं घर में। ये कहाँ बनता है? ये बन रहा है झारखंड में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में। आप जरा बताइए, इतने सज्जन यहाँ खड़े हैं, इतनी महिलाएं हैं, कि बिहार में क्या बन रहा है? कुछ बनता बिहार में? कुछ नहीं क्या बनत ना। हम आपको बताते हैं क्या बन रहा है। बिहार में पिछले 32 साल के ये समाजवाद के नाम पर राज करने वाले लालू नीतीश ने, इन्होंने पूरे बिहार को कहा कि हम चीनी फैक्ट्री काहे के लगाई या चॉकलेट के फैक्ट्री, टीवी फ्रिज ना बनावल जाई, हमने के पूरा बिहार के बना दिया जाई मजदूर बनावे के फैक्ट्री। तो हम लोग बिहार से एक ही चीज बना रहे हैं, जवान लड़कों को मजदूर। जहां रेलवे स्टेशन पर चले जाइए पूरे बिहार में, बिहार के लड़के 20 साल, 22 साल, 25 साल का लड़का जब अपने पीठ पर झोला बांधकर मजदूरी करने के लिए पूरा देश में जा रहा है। जिस बच्चे को आप पेट काट काट के खिलाते हैं, उसको पाल।